Hello and a very good morning to all. Welcome to Rankers Gurukul and this is Radhika Gupta. I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। और चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं, जहां बात करने वाले हैं आपके शरीर के एक और इम्पॉर्टेंट ऑर्गन सिस्टम के बारे में, यानी कि अंग प्रणाली के बारे में, जिसका नाम है circulatory system. तो एक बार सभी बताएंगे भाई आप सभी कैसे हैं और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी। राम राम, गुड मॉर्निंग, राधे राधे। चलो सभी आ गए हैं। अब एक काम ज़रूर करेंगे, अपने दोस्त यार भाई बहन जो भी तैयारी कर रहे हैं उन तक सेशन को ज़रूर से शेयर करेंगे, ताकि हर उस बच्चे तक क्लास पहुंचे जो अपनी तैयारी को प्रॉपरली करना चाहता है और शिद्दत से पहले अटेम्प्ट में ही अपने एग्जाम को क्वालिफाई करने की एक ज़िद उसके अंदर बनी हुई है। तो ज़रूर से पहुंचाइए और एक बार बताएंगे सभी की तैयारी बढ़िया चल रही है, क्योंकि आज मामला थोड़ा सा मैम इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चंस भी आप लोग के रहते हैं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं परिसंचरण तंत्र या जिसे कहते हैं circulatory system. देखो कल तक हम बहुत बेसिक सी चीज़ को समझे थे कि ब्लड क्या है और ब्लड ग्रुप्स क्या है। होता क्या है कि आप सभी कभी कभी ट्राई करते हो कि मैम चलो डायरेक्टली ना जंप लगा देते हैं, बच्चों ने एबीसीडी नहीं पढ़ी है, लेकिन हाँ इंग्लिश की लैंग्वेज का सबसे टफेस्ट या लॉन्गेस्ट वर्ड समझने के लिए हम तैयार हैं। ऐसी छलांग मारोगे तो दिक्कत ज़रूर होगी, इसीलिए अपना जो बेसिक होता है उसे ज़रूर से आप पहले क्लियर करें, तब आगे बढ़ें, तब सोचें कि आगे हमें क्या करना है और किन टॉपिक को अप्रोच करना है। तो कुछ इसी प्रकार से आज हम लोग बात करेंगे, कल जो ब्लड पढ़ा था, अब उस ब्लड के द्वारा इस पूरी बॉडी के अंदर जो जो पोषक तत्व पहुंचाए जा रहे हैं या कैसे आपका हृदय काम करता है, इन सभी चीज़ों के बारे में। ठीक है भाई, विशेष सैनी, चलो तो शुरू करते हैं मैम इस टॉपिक को। और जैसा कि आप लोगों ने पढ़ा कि क्या दिल वाकई में टूटता है, मतलब दिल तो खामखा बदनाम किया हुआ है तुमने, दिल का तो कोई रोल ही नहीं होता कि दिल टूट गया, बेचारा एक छोटा सा पंप करने का ऑर्गन है, लेकिन मैडम दिल टूट गया। तो आज के सेशन में काफ़ी सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं और पढ़ते हैं और चलिए शुरू करते हैं किस प्रकार से आपका ये तंत्र जो है वो यहाँ पर काम करता है। इनिशियली अगर हम देखें तो हर एक ऑर्गन सिस्टम के साथ एक मेजर अंग काम करता है। जैसे हमने पाचन तंत्र पढ़ा, वहां आपका आमाशय और आपकी आंतें काम कर रही थी, जिन्होंने मुख्य तौर पे आपके पाचन में सहायता करी। फिर हमने श्वसन तंत्र देखा, श्वसन तंत्र के अंदर आपकी बॉडी के लंग्स यानी कि जो फेफड़े हैं वो काम कर रहे थे। ऐसे ही आपके बॉडी का जो हृदय है, जिसे हम ह्यूमन हार्ट कहते हैं, वह हृदय आपके बॉडी के अंदर इस परिसंचरण तंत्र में बेहद इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मतलब यहाँ अगर ये मशीन ना हो मैडम तो आधे काम जो है ना वो वहीं रेस्ट हो जाएंगे। बॉडी जो है वो पूरी तरह से काम करना तुरंत से बंद कर देती है। और कोविड काल के बाद से आप सबने एक चीज़ ज़रूर देखी है कि ये जो दिल है, हार्ट है, इसके बहुत सारे रोग बनते जा रहे हैं कि व्यक्ति नॉर्मल है, एक्सरसाइज कर रहा है, कहीं जिम कर रहा है, कोई डांस कर रहा है, उसको हार्ट अटैक आ गया, हार्ट फेल हो गया, कार्डियक अरेस्ट हो गया। हम समझ ही नहीं पाते ये मसला होता क्या है और किस प्रकार से अचानक से ये हृदय संबंधी बीमारियां हमें देखने को मिल जाती हैं।
तो इन सभी छोटी छोटी चीजों को डिस्कस करेंगे आपके इस चैप्टर में, जिसमें मुख्य ऑर्गन आपका हार्ट है। लेकिन हृदय के साथ साथ हार्ट तो है ही है, क्या ये हार्ट अकेला काम कर पाएगा? बोलो बताओ जरा एक बार। मैम इसका काम क्या है? ये ब्लड को पंप कर रहा है। हमने ब्लड पढ़ लिया, ब्लड के अंदर सेल्स हैं, प्लाज्मा है, ये उस रक्त को तुम्हारे पूरे शरीर में सप्लाई करता है। तो पहली चीज तो देखो ये मत कहना कि ब्लड कि ये जो आपका हार्ट है ये टूट गया, ये कैसा बेचारा एक ऑर्गन है, इसके अंदर सिर्फ मसल्स है, इसके अंदर बोन नाम की तो कोई चीज ही नहीं है, हड्डी तो कोई है ही नहीं। तो अगली बार से हम ये तो नहीं कहेंगे, ये तो नहीं कहेंगे कि मैम दिल टूट गया है, ठीक है। प्रियांशु मंडे टू फ्राइडे रहती है वो, तो आपकी अब मंडे वाले दिन होगी, ठीक है, मंडे टू फ्राइडे लगातार। मैम हार्ट अटैक मेल में ही क्यों आता है? अभी पढ़ेंगे, है ना, अभी पढ़ेंगे, इन सभी चीज़ों को यहाँ पर कवर करेंगे। तो ये जो हार्ट आप देख पा रहे हो, ये हृदय हमारा सिर्फ एक मांसपेशी से बना हुआ अंग है। लेकिन इसके साथ साथ इस चैप्टर में हम और क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, हम अगर इस पूरे circulatory system को देखें, यानी कि मानव का परिसंचरण तंत्र, इसके अंदर हृदय भी पढ़ेंगे, हार्ट भी पढ़ेंगे। इस हार्ट से जो आपका ब्लड है वो किस प्रकार से आपकी रक्त वाहिकाओं के द्वारा ले जाया जाता है, उन रक्त वाहिकाओं को भी हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि भैया वो रक्त वाहिका क्या होती है। और जो ब्लड बह रहा है उसके बारे में हम ऑलरेडी अध्ययन कर चुके हैं कि आपका ये जो रक्त है, रुधिर है, ये किस प्रकार से उपस्थित होता है, ठीक है। तो ये कहानी होती है जब हम बात करते हैं आपके इस पूरे circulatory system की, जिसे हम कहते हैं परिसंचरण तंत्र। हम हम बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, जैसे हमने इस हार्ट की बात करी, ये ब्लड तो हमारा इन सारी नसों में बहता है। आप अपनी नसें देखेंगे ऊपर की तरफ कुछ उभरी हुई हरी हरी रंग की दिखती हैं। हाँ भाई जल्दी से बताओ एक बार, इन्हें पहले लब डब जानता है मैम, लब डब हो रहा है। अरे लब डब होगी, दिल काम करेगा तो लब डब ही होती है भैया। चलिए इस प्रकार से कुछ आपकी सभी रक्त की वाहिकाएं जो आपके ब्लड को ले जा रही हैं, आप अपनी नसें देखते हैं ना, कुछ ऊपर उभरी हुई हरी हरी नसें दिखती हैं, कुछ अंदर धसी हुई लाल रंग की नसें दिखाई देती हैं, उन सभी नसों के अंदर ब्लड बह रहा है। ये ब्लड के सेल्स हैं, कल पढ़ा था हमने, आरबीसी होते हैं मुख्य तौर पे, जो कि आपको कणिकाओं के रूप में यहाँ पर उपस्थित नजर आते हैं। अब इन्हीं पूरी अलग अलग वाहिकाओं से मिलकर के हमारा ये सिस्टम जो है वो बना हुआ है। मुख्य तौर पे आप क्या देखोगे, बॉडी में कुछ इस प्रकार से, कुछ नीली और कुछ लाल, इस प्रकार से वाहिकाएं जिन्हें हम ब्लड की वेसल्स कहते हैं, ये यहाँ पर उपस्थित होती हैं। लेकिन आपके हिसाब से ये पूरा का पूरा जो circulatory system है ये कैसे काम कर रहा होगा मैम? यहाँ मेन फंक्शन क्या हो रहा होगा परिसंचरण तंत्र में? हमारी बॉडी में फेफड़ों के द्वारा ऑक्सीजन ली जाती है, हमने रेस्पिरेशन पढ़ा था, क्यों भाई बोलो, रेस्पिरेशन सबको क्लियर था या नहीं था?
देखो मन में ना नॉर्मल सी बात है मैम, चाहे किसी भी उम्र के पड़ाव पर आप हों, आपके अगर बॉडी के अंदर इमोशंस नहीं है तो वो इंसान इंसान नहीं कहलाता। इमोशंस में केवल एक इमोशन नहीं आता जो तुम हमेशा लेके बैठे हो मैम, लव वाली फीलिंग। बेटा वो अकेली एक फीलिंग नहीं होती, वो अकेली एक भावना नहीं होती। भावना आपके अंदर प्यार की भी होती है, नफरत की भी होती है, गुस्सा भी होता है, ठीक है, आपको भूख लग रही है, प्यास लग रही है, किसी भी प्रकार से इन सभी इमोशंस को जब हम देखते हैं तो ये सारे इमोशंस के अंदर मिलकर के एक इंसान के, आप ये तो नहीं देखते ना कि मैम कोई ये मार्कर है मेरे पास, इसके पास कुछ इमोशंस हैं, क्या है इसको प्यार हो गया, इसको नफरत हो गई, ऐसा तो नहीं होगा। कोई जीवित है ये उसी की विशेषता है। लेकिन ये जो बेचारे को तुमने बदनाम कर रखा है, इसका कोई भी रोल इमोशंस में नहीं है। जो तुम भावनाओं को जिम्मेदार ठहरा देते हो, ये काम तुम्हारे ब्रेन का है। कहते हैं सारा खेल ब्रेन का है। पढ़ लोगे, दिमाग लगा के अपना बढ़िया तरीके से फोकस बना के, वो भी ब्रेन कर रहा है, और अगर भावनाओं में ही बहना है तो वो भी ब्रेन का ही हिस्सा संभालता है। नर्वस सिस्टम में इसको भी पढ़ेंगे हम। तो ये दिल दा मामला संभाल के चलना, वरना दिक्कत आगे बहुत हो जाएगी। और जिस फोकस को आप बनाकर चले हैं कि हमें निकालना है एग्जाम, वो एग्जाम नहीं निकलेगा मैम, दुनिया भर की चीजें हो जाएगी। लोग बैठे रह जाते हैं साल दर साल कि बताओ एक छोटी सी गलती और पूरा साल खराब। तो ये काम नहीं करना है। हम एक एक चीज को समझेंगे, भावनाओं को भी डिटेल में नर्वस सिस्टम तंत्रिका तंत्र में पढ़ेंगे, जहां हाइपोथैलेमस नाम का हिस्सा आता है। ठीक है, सेशन को पहुंचा देना एक बार भाइयों बहनों तक। कुछ इस प्रकार से ये आपका हृदय काम करता है। घर में कूलर सबने देखा है, एक बात बताओ, कूलर होता है, कूलर के अंदर एक पंप लगी होती है, उस पंप का क्या काम होता है? मतलब मैं एक नॉर्मली मोटर पंप की अगर बात करूं, वो क्या करेगा, कूलर के हर साइड पर पानी फेंकने का काम करता है। मतलब पानी की आवश्यकता जहां जहां होगी वो मोटर उस जगह तक पानी को पहुंचाएगी। कुछ ऐसा ही काम ये हृदय कर रहा होता है। हृदय एक मांसपेशी से बना हुआ अंग है जो कि केवल और केवल ब्लड को पंप कर रहा है और फेंक रहा है। मतलब ब्लड इसके अंदर आता है, भरता है और ये आगे तक बॉडी के सारे ऑर्गन्स तक उसको पहुंचाने का काम करता है। ठीक है, तो ये केवल मोटर पंप की तरह काम कर रहा है, एक पंपिंग मशीन है, इसका और कोई भी रोल यहाँ पर नहीं है। आपके फेफड़ों तक ऑक्सीजन जो आ रही है जा रही है, इसके साथ रोल दिखाई देगा, और दूसरा हमारे शरीर के सभी बाकी के अंगों के साथ भी इसका जो रोल है, जो कोऑर्डिनेशन है, वो यहाँ पर देखने को मिलता है। ठीक है, चलिए, तो इस प्रकार से हमारा हार्ट काम कर रहा होता है। इसी पूरे के पूरे ये जो आप देख रहे हो कि बॉडी में नसें जा रही हैं, हृदय है, ये सब मिलकर के एक साथ काम करते हैं, तब इस सिस्टम को हम नाम देते हैं आपका circulatory system, यानी कि परिसंचरण तंत्र। ठीक है, circulatory system. अब हर किसी का कोई ना कोई जनक होता है, देखो किसी ने तो खोज करी होगी। यहां पर भी इस पूरे परिसंचरण तंत्र की खोज करता, उनका नाम जरूर याद रखेंगे। इसकी, इसके जनक कहे जाते हैं, इसके फादर कहे जाते हैं सर विलियम हार्वे।
ठीक है, सर विलियम हार्वे थे जिन्होंने इस पूरे परिसंचरण तंत्र की खोज करी थी, यानी कि father of blood circulatory circulatory system जिनको हम यहाँ पर नाम देते हैं। बिल्कुल सही। ब्लड ग्रुप पूछेगा किसने खोज करी थी, तो कार्ल लैंडस्टीनर थे। लैंडस्टीनर साहब ने ब्लड ग्रुप्स की खोज करी थी। इस circulatory system जिसके अंदर आपका ब्लड ब्लड वेसल्स के द्वारा हार्ट के साथ बह रहा है, वो सभी चीजें हमारी इस सर, सर विलियम हार्वे के द्वारा खोज की गई थी। इनकी फोटो देख लो जरा, कुछ इस प्रकार से दिखाई देते थे। ठीक है, 1628 में इन्होंने ये खोज यहाँ पर करी थी। बोलो किसी को कोई समस्या? मैम मैं मैथ्स का स्टूडेंट हूँ। अच्छा ठीक है, तो बायोलॉजी अब ऐसे ही कवर करते चलो, तुम अपने बायो के दुख दर्द पीड़ा को मैम के साथ छोड़ दो कि मैम आप बायोलॉजी संभाल दो, हम रिविजन जरूर करेंगे। ये वादा तुमने मुझसे डे वन में किया था कि हम रिविजन डेली करेंगे, वरना समस्या आ जाएगी बहुत ज्यादा। अभी एक मॉक टेस्ट भी तुम्हारा रहेगा नेक्स्ट वीक के अंदर, सरप्राइज टेस्ट रहेगा, जिसमें हम क्या करेंगे, आपके सिर्फ सवालों को कवर करेंगे कि अब तक जितना पढ़ा है कितना आप अच्छे से क्वेश्चंस को लगा पा रहे हो, और सब मिक्स क्वेश्चंस होंगे जो अब तक पढ़ चुके हैं। इसीलिए रिवीजन करते रहना, ये मत सोचना यूट्यूब है तो मैडम ध्यान नहीं दे रही है, बेटा पूरा ध्यान है तुम्हारे ऊपर। ठीक है रानी, मंडे से फ्राइडे है ना बच्चे, इसीलिए मंडे को आपकी क्लास होगी। तो कुछ इस प्रकार से ये हमारे खोजकर्ता कहे जाते हैं, और इसी तरह से ये जो पूरा का पूरा आपका circulatory system है, इसको हम दो भागों में बांटते हैं। ये जो आपका ब्लड circulatory system होता है, यानी कि रक्त परिसंचरण तंत्र, ये बटा हुआ है दो भागों में। अब दो भाग कौन कौन से होंगे? सबसे पहला आता है ओपन circulatory system, यानी कि मैं कहूंगी खुला परिसंचरण तंत्र। अब इतना तो आप समझ गए कि मैम ब्लड बह रहा है। मैं आपसे ये कह रही हूँ, हमारी बॉडी के अंदर ऐसा तो नहीं है कि कोई भी बॉडी के अंदर जितना भी ब्लड है वो पूरा फैला हुआ सा दिख रहा हो, फैलता तो नहीं है मैम। ये व्यवस्थित है किसके द्वारा? कुछ नसों के द्वारा, कुछ रक्त वाहिकाओं के द्वारा, ठीक है, कुछ रक्त वाहिकाओं के द्वारा। अब तुम मुझे इस ग्रास हॉपर को देखकर बताओ, ये टिड्डा तुम्हें दिख रहा है यहाँ पे, इसकी बॉडी के अंदर मैम क्या चल रहा है ये मसला? हार्ट तो इसके पास भी है, लेकिन इसकी बॉडी में सारा का सारा ब्लड क्या है, फैला हुआ है, फैला हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ कि भैया इसकी बॉडी के अंदर हार्ट तो है, और हृदय किस प्रकार का है, ये ट्यूब आकार का आपको हार्ट दिख रहा है, ये पूरा ट्यूब आकार का। अब इसमें से जैसे ही ब्लड निकलता है वो सीधे पूरी बॉडी में फैल जाता है। कहने का मतलब इसके पास कोई भी लाल, नीली, हरी कोई भी रक्तवाहिका नहीं है। आपके पास है ना, आप देख रहे हो कि हाथ के अंदर कुछ नसें जा रही हैं, कुछ हरी हैं, कुछ लाल हैं, ऐसा इसके पास कोई सिस्टम नहीं है। यानी कि इसका ब्लड पूरी बॉडी में क्या हो रखा है मैम, फैला हुआ नजर आ रहा है। इसीलिए ऐसे परिसंचरण तंत्र को कहते हैं खुला, खुला परिसंचरण या ओपन circulatory system. ओपन मतलब यहां पर किसी भी प्रकार से कोई ब्लड वेसल उपस्थित नहीं है। बोलो कोई समस्या यहां पर?
जिसने कभी भी बायोलॉजी ना भी पढ़ी हो ना, आप भी यहाँ पर कर सकते हो, क्योंकि हम एडवांस नहीं पढ़ रहे बेटा, हम नीट की तैयारी नहीं कर रहे, हम बिल्कुल बेसिक से इंस्पेक्टर लेवल तक कि तुम्हें अपने जो इंस्पेक्टर बनने का ख्वाब है वो पूरा हो जाए, तो बिल्कुल बेसिक से शुरू कर रहे हैं। इसीलिए जिसने आज तक नहीं पढ़ी है वो भी इस पूरी सीरीज को जो mission 2024 आपका शुरू किया गया है इसको आप कर सकते हो। ये मत सोचना कि मैम मैं किसी एग्जाम को फोकस कर रहा हूँ, this is for all your exams. आप जितने भी सरकारी एग्जाम दे रहे हो, ये अब मैम दिल तो सेम काम करेगा ना, कोई भी एग्जाम वाला पूछ ले, सवाल हम उसी आधार पे यहाँ पर करेंगे, ठीक है। चलिए सुदीप, मंडे से होगी, मंडे से होगी सेवन ए एम, ठीक है, मंडे से होगी, मंडे टू फ्राइडे उसका टाइम टेबल है। तो इसे कहा जाता है ओपन circulatory system, यानी कि खुला परिसंचरण तंत्र। लेकिन मैडम एक चीज और बताओ हमें, अब हमारी बॉडी के अंदर तो नसें बहती हैं, ये पूरा हार्ट है, एक तरफ आपका शुद्ध रक्त होता है, एक तरफ अशुद्ध रक्त होता है, ये भी बह रहा होता है। ये पूरा कुछ वाहिकाओं के द्वारा जब बॉडी के अंदर जाता है, इसे कहते हैं क्लोज्ड circulatory system. क्लोज्ड क्यों है? क्योंकि यहाँ से हमारी क्या निकल रही होगी, कोई ना कोई नसें जो हैं वो बाहर निकलती हैं। ये आप देख पा रहे हो, ये हमारी नसों के द्वारा क्या होता है, बॉडी के अंदर पंप होता है, इसीलिए इसको क्लोज्ड circulatory system का नाम देते हैं। कोई समस्या किसी को? तो आप यहाँ लिख सकते हो कि अगर एक ओपन है तो दूसरा वाला क्लोज्ड कहलाता है, यानी कि ये बंद परिसंचरण तंत्र है। इसके अंदर मुख्य कहानी है कि भैया ब्लड वेसल्स नहीं होती, रक्त की वाहिकाएं नहीं होती, रक्त वाहिका अनुपस्थित। और इधर देखेंगे तो यहाँ आपकी ब्लड वेसल्स होती हैं, ठीक है, ब्लड वेसल्स क्या है, प्रेजेंट है, मतलब प्रॉपर धमनी आएगी, एक शिरा आएगी जो कि ब्लड को लेकर के जाने का कार्य करेगी। क्लियर है सबको? तो एक जगह होती हैं और एक जगह नहीं दिखाई देती हैं, ये डिफरेंस बना कि ओपन सर्कुलेटरी है या फिर क्लोज सर्कुलेटरी। लेकिन मैम हम तो एक चीज और सुने कि भैया कुछ ऐसे भी जीव होते हैं जिनकी बॉडी के अंदर केवल एक ही साइकिल ब्लड पूरी करता है, और कुछ ऐसे होते हैं जिनके अंदर दो चक्र पूरे कर रहा होता है। अब ये क्या मसला है, देखो जरा यहाँ पर, देखो जरा यहाँ पर, अगर हम बात करें मछलियों के बारे में, भाई देखो सबका ये जो हार्ट है ना, ये कुछ कक्ष में बटा हुआ होता है, कुछ चैम्बर्स होते हैं इसके अंदर। मैंने कहा, मैंने कहा कि ये जो पूरा का पूरा आपका हृदय है, मांसपेशी से बना हुआ अंग तो है, लेकिन साथ में इस हृदय के अंदर कुछ कक्ष होते हैं, कुछ पार्टीशन होंगे, कुछ चैम्बर्स होंगे। आपने कहा कि मैम मेरे पास एक तरफ मछली है, मछली के पास होता है दो कक्ष का हृदय, कुछ इस प्रकार से, एक ऊपर एक नीचे। मैं एक कक्ष को नाम देती हूं आलिंद और दूसरे को देती हूं निलय। एक को आलिंद कहा, दूसरे को निलय कहा। ए मतलब एट्रियम इंग्लिश में इसको कहा जाएगा, हिंदी में कहेंगे आलिंद।
और वी से वेंट्रिकल, जिसका मतलब होता है निलय। ठीक है, मैंने इसको दो पार्टीशन में बांट दिया, दो भागों में बांट दिया। ये आपको कुछ इस प्रकार से दिख रहे हैं, एक और एक दो, ये बीच में इसका पार्टीशन, ये दो चैम्बर इसके आपको दिखाई दे रहे हैं। अब मछलियों के अंदर, ये केस हम फिशेस की बात कर रहे हैं, मछलियों के अंदर होता क्या है कि ब्लड आपके गिल्स तक गया। गिल्स मतलब जैसे हमारे फेफड़े काम करते हैं ना, ऐसे इनके पास गिल्स होते हैं, गिल कैपिलरीज की तरह। तो यहाँ से गिल्स में गया और गिल्स से पूरी बॉडी में आया, फिर हार्ट में गया, तो मतलब इसकी एक साइकिल पूरी रोटेट होती हुई दिख रही है कि नहीं? जल्दी से बताओ एक बार। हाँ जी, दिख रही है कि नहीं दिख रही है? पीडीएफ मिल जाएगा, पीडीएफ कल वाला भी जा चुका है और आपका आज वाला भी क्लास के बाद पहुंच जाएगा। क्लियर हो रही है सबको कि नहीं? ऐसे ही होता है मैम। तो ये एक साइकिल पूरी कर रहा है, मतलब यहाँ पर केवल ब्लड एक चक्र पूरा कर रहा है, तो मैं कह सकती हूँ एक चक्रीय है, सिंगल सर्कुलेशन में हमें दिखाई दे रहा है, सिंगल सर्कुलेशन में दिखाई दे रहा है। ठीक है मैडम, मान गए बात को। इधर देखेंगे मानव के अंदर, मानव के अंदर ये फेफड़ों के साथ मिलकर के ऑक्सीजन लाता है, यहां से ऑक्सीजन को लेकर के आया, ये लंग्स हैं आपके, यहां से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया हार्ट तक, हार्ट ने कहां पहुंचा दिया? पूरी की पूरी बॉडी तक। तो एक साइकिल तो इसकी ये वाली होती है और एक साइकिल होती है ये नीचे वाली, एक नंबर वन और एक नंबर टू। जब बॉडी से फिर हार्ट में जाएगा और हार्ट से फिर आपके लंग्स तक ब्लड जो है वो चला जाता है। इसे कहते हैं डबल सर्कुलेशन, यानी कि दोहरा परिसंचरण, जहां दो साइकिल ये आपकी बॉडी के अंदर पूरी कर रहा है। इस सर्कुलेशन को नाम देते हैं डबल सर्कुलेशन। जितने भी स्तनधारी आप देखते हो, पक्षी देखते हो, उनके अंदर कुछ ऐसा ही डबल सर्कुलेशन, दोहरा परिसंचरण दिखाई देता है, बर्ड्स में और मैमल्स में। बहुत बढ़िया भाई, ठीक है। हाँ, अब ये मैम वेल के कितने चैम्बर होते हैं, अभी पढ़ेंगे सब कुछ, सब कुछ नजर आएगा कि किसके अंदर कितने चैम्बर होते हैं। तो ये आपको समझ में आया कि एकल परिसंचरण और दोहरा परिसंचरण क्या है, यानी कि एक के अंदर एक साइकिल पूरी हो रही है और दूसरे में दो अलग अलग साइकिल्स को ये पूरी कर रहा है। हम जो बार बार बात कर रहे हैं उसके एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो एग्जाम्पल्स पे ज़रूर से ध्यान दीजिएगा कि अगर आपसे पूछा जाए कि भैया एक तरफ आपके पास खुला परिसंचरण है और दूसरी तरफ बंद परिसंचरण है, तो खुला परिसंचरण तंत्र किसके अंदर नजर आता है? तो ये क्वेश्चन आप लोगों से कई बार पूछा जा चुका है। आंसर लगाएंगे इनवर्टिब्रेट्स का, आर्थ्रोपोड, मोलस्का, कुछ ऐसे अकशेरुकीय जीव होते हैं जिनके शरीर में रक्त की वाहिकाएं नहीं है और ब्लड पूरे बॉडी में घूमता हुआ नजर आता है। हाँ भाई, समझ पा रहे हो कि नहीं? अरे तुम्हारे तो चार ही चैम्बर है, मानव के तो चार होते हैं।
यहाँ कुछ ऐसे अकशेरुकीय जीव आएंगे जो हम एनिमल किंगडम में स्टार्टिंग से पढ़ेंगे कि भाई वहां पर आपके सभी कीट आते हैं, बटरफ्लाई है, स्कॉर्पियन है, टिड्डा है, ये सब आर्थ्रोपोड्स में दिखाई देंगे। सबसे बड़ा संघ होता है। मोलस्का की बात करेंगे, इसके अंदर आपका घोंघा है, ऑक्टोपस है, स्नेल है, ये पानी में रहने वाले कुछ जीव जो हैं वो यहाँ पर नजर आएंगे। तो इसके पास होता है खुला परिसंचरण। लेकिन अगर मैं बंद वाले की बात करूं, क्लोज्ड की बात करूं, तो क्लोज के अंदर सभी कशेरुकीय और कशेरुकीय में ही इंसान आता है, इसी के अंदर मैमल आता है, और साथ में आपका केंचुआ। ये केंचुआ बड़ा कूदता फलांगता होना चाहिए था यहाँ पे, लेकिन कूद के कहाँ आ गया आपका double sorry close circulatory system के अंदर दिखाई देगा। क्या ये बात सबको क्लियर हो रही है? हाइड्रा किसका एग्जाम्पल है बेटा? हाइड्रा सीलेंट्रेट्स में आता है। सीलेंट्रेटा नाम का जंतुओं में एक संघ नजर आएगा, एनिमल है जिसके अंदर हमें हाइड्रा दिखाई देता है। बडिंग के थ्रू इसके रिप्रोडक्शन की साइकिल हमें देखने को मिल जाती है। ठीक है, चलो सभी के जवाब मेरे पास आ रहे हैं। रामकृष्ण जी बिल्कुल। बोन मैरो कहाँ पाया जाता है? बोन मैरो आपके बोन के अंदर दिखाई देगा। स्तनधारी मैमल्स को कहते हैं जो कि जिनके पास स्तन ग्रंथियां मौजूद होती हैं, यानी कि मैमरी ग्लैंड्स मौजूद होते हैं, और जो बच्चों को जन्म देने में सक्षम होते हैं। इसमें सारे के सारे जितने भी आप मुख्य जानवर देखेंगे और साथ में आपके मानव की हम बात करें वो भी क्या है, मैमल हमें नजर आ रहा है। ठीक है, पीडीएफ जो है, पीडीएफ जो है वो rankers gurukul टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। अभी क्लास के बाद आप लोग एक बार उस पीडीएफ को ले सकते हैं। कोई समस्या किसी को यहाँ तक भाई एक बार जल्दी से बताओ। छोटी छोटी सी चीजें हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जो लिख रहे हैं वो लिखते चलेंगे और जो समझ रहे हैं भैया समझते हुए चलो एक बार जल्दी से। चलिए अब दूसरी हमने बात करी कि कौन सा सिंगल और कौन सा डबल सर्कुलेशन होता है। तो मैम सिंगल की बात करें यानी कि एकल परिसंचरण की, तो ये दिखाई देता है मछलियों के अंदर, कुछ सरीसृप में, कुछ आपके उभयचर के अंदर, और पक्षी और स्तनधारी होते हैं जो कि डबल सर्कुलेशन शो करते हैं। कुछ नहीं पूछेगा, एग्जाम्पल पूछेगा, कहाँ है, किसके अंदर है, नाम दे देगा मछली का। बताओ भैया कि इसके अंदर सिंगल है या डबल है। मेंढक लिख देगा इसके अंदर सिंगल है या डबल है। मेंढक किसमें आता है? एम्फीबियन में आता है। ये पूरा चैप्टर पढ़ेंगे ना एनिमल किंगडम, एक एक चीज ट्रिक के साथ याद करेंगे उसको, तो वहां पर उसको हम कवर करेंगे। अभी के लिए इसको करते चलते हैं आगे बढ़िया से, ठीक। अब दूसरी चीज, यहां तक की सारी चीजें तो ठीक है, हमने बात करी इस पूरे परिसंचरण की, लेकिन इसके साथ ये जो ब्लड है ये बह रहा है कुछ रक्त वाहिकाओं के रास्ते, और वही रक्त वाहिकाएं जो हैं वो हमारी तीन मुख्य प्रकार की होती हैं। एक लाल रंग की दिखाई देती है, बिल्कुल अंदर शरीर में धसी हुई होगी। एक उभरी हुई होती है हरे और नीले रंग की। आप सब अपने हाथ पर देखो, आपको इजीली ऊपर की तरफ उभरी हुई कुछ नसें नजर आती हैं, जिन्हें हम कहते हैं कि ये उभरी हुई बिल्कुल ब्लूइश ग्रीन कलर की दिखाई देगी इस प्रकार से। क्यों भाई, सबने देखी है कि नहीं? कुछ इस प्रकार से दिखती है। जो बहुत पतले होते हैं उनके अंदर तो कुछ इस तरह से उभरी हुई होती है कि इंसान उसको इजीली टच कर सकता है। हाँ भाई, ठीक है, क्लियर है? तो ब्लूइश ब्लूइश ग्रीन ऐसे रंग में, नीली और नीली हरी कलर की ये हमें नजर आती हैं। तो मुख्य प्रकार से आपको तीन रक्त वाहिकाएं दिखेंगी। एक लाल रंग की होती है, ठीक है, जिसको हम धमनी के नाम से यहाँ पर जानते हैं, जो मेन आपकी लाल रंग की धमनी होती है, जिसका काम होता है आपके शुद्ध रक्त को लेकर के जाना। एक हो गई नीली और हरे रंग की, एक और आती है जो इन दोनों को, धमनी को और शिरा को कनेक्ट करेगी। तो एक बार इनके बारे में लिख लेते हैं कि ये जो मुख्य आपकी ब्लड वेसल्स हैं ये कौन-कौन सी देखी जाती हैं। ब्लड की वेसल्स यानी कि रक्तवाहिका, और रक्तवाहिका का काम क्या होगा? रक्त को लेकर के जाने का। सबसे पहले इसके अंदर आती है आर्टरी। आर्टरीज को हम धमनी कहते हैं। दूसरी होती है वीन्स, वीन्स को शिरा कहा जाता है, और तीसरी कहलाई जाती है कैपिलरी। कैपिलरी को केशिका के नाम से हिंदी में जाना जाता है। काम क्या होगा इनका, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जानने के लिए। आर्टरी सभी लाल रंग की होती हैं, ये आपको ब्लूइश ग्रीन कलर, ठीक है, थोड़ा नीला और हरा रंग जो है वो आपको इनका दिखाई देगा। यूजुअली नीला कलर बोलते हैं कि ब्लू कलर की दिखाई देती है। और ये कैपिलरी जो होती है ये एक्चुअली कनेक्ट करती है, इन दोनों को जोड़ने का काम करती है। कनेक्ट आर्टरी टू वीन, ये धमनी को शिरा से जोड़ती है, ठीक है, ये धमनी को शिरा से जोड़ने का काम करती है। तो तीन अलग-अलग प्रकार की हमें दिखाई देती है। अभी भी देखो एक कह रहा है कि मैम दिल कैसे टूटता है। अरे दिल टूटता ही तो नहीं है, यही तो हमने शुरुआत करी कि दिल आपका मांसपेशी का अंग है बेटा, ये टूट नहीं सकता, ये एक मस्कुलर ऑर्गन है, ये एक मांसपेशी का अंग है। अब तुम एक रबड़ ले लो और उसको तोड़ करके दिखाओ, टूटेगी तो नहीं ना, वो खिंच जाएगी, स्ट्रेच हो जाएगी। ऐसे ही कुछ मसल का हाल होता है, ऐसा ही कुछ मसल का हाल होता है। चलिए, आर्टरी का काम है लाल रंग का शुद्ध रक्त को लेके जाना। अब ये कैरी करती है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। आप ऑक्सीजनेटेड लिख लीजिए या फिर यहां पर लिख सकते हो प्योर ब्लड, ठीक है। ये कैरी करती हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड, या आप लिख सकते हो इम्प्योर ब्लड, ब्रैकेट में लिख लेना CO2 वाला, और ये होता है ऑक्सीजनेटेड यानी कि ऑक्सीजन वाला। हम्म, चलो ठीक है, यहाँ पर ये लेकर तो जा रही है ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड को, लेकिन कहाँ से कहाँ तक? तो तुम्हें क्या याद रखना है, तुम्हें एक पेंसिल याद रखनी है। बचपन में पेंसिल से काम करते थे, अब भी करते हैं मैम, अब भी करते हैं। और पेंसिल कौन सी? एच बी पेंसिल, नटराज की नहीं या कोई और नहीं। अब एच बी वाली पेंसिल याद रखना कि हम ये जो लाल रंग की स्याही है, ये जो लाल रंग का आपका खून बह रहा है इन धमनियों के अंदर, वो एच बी से याद रखेंगे, यानी कि हार्ट से लेकर के बॉडी तक, हृदय से लेकर के शरीर के सभी अंगों तक ये क्या करती है, ब्लड को लेके जाती है। कैसा ब्लड ले जा रही है? ऑक्सीजन वाला। कहाँ से लेकर के जा रही है? हार्ट से बॉडी के सभी ऑर्गन्स तक लेकर के जा रही है, जिसमें मैं अभी फेफड़ों को इंक्लूड नहीं कर रही हूँ। हार्ट के बॉडी के ऑर्गन्स तक ये कैरी करती है, ठीक है। और इसका जस्ट उल्टा काम किसके द्वारा होगा? आपके इन शिराओं के द्वारा होगा, यानी कि यहाँ पर ये बॉडी से लेकर के जाएंगी, शरीर से, और आपके हृदय तक, हार्ट तक ब्लड को लेकर के जाती है। और कैसा ब्लड ले जाएगी? अभी आपने देखा सी ओ टू वाला ब्लड, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड युक्त ब्लड, जो भी आपका वेस्ट होगा उसको बाहर निकालने में ये मदद करती है, ठीक है। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? Heart to body H B pencil से एक इसको याद रखोगे ये अपने आप याद हो जाएगी। लेकिन कहते हैं जीवन में अपवाद ना हो तो मजा क्या है, और यहाँ बायोलॉजी तो भरी पड़ी है अपवाद से, एक केमिस्ट्री और एक बायोलॉजी, यहाँ एक्सेप्शन ही एक्सेप्शन है। इतनी कहानी हमें समझ में आ चुकी है कि मैम ये ब्लड को कैसे ले जा रहा है और ये ब्लड को कैसे ले जा रहा है। अब जरा तुम इस डायग्राम को देखो, अगर हम इन दोनों धमनी और शिराओं की बात करें, इन दोनों को कनेक्ट कौन कर रहा है? ये हमारी केशिका है। इधर से एक ला, ये आपकी नीली वाली आ रही है अशुद्ध रक्त वाली शिरा, और ये आ रही है एक धमनी लाल रंग वाली। इन दोनों को जोड़ करके मिला करके जो आपकी बीच में ये हिस्सा बना, इसे कहते हैं कैपिलरीज, इन्हें केशिकाएं कहते हैं। सबसे छोटा एक ब्लड वेसल यही कहा जाता है, एक सबसे स्मॉलेस्ट ब्लड वेसल के नाम से यही जानी जाती है, ठीक है। फिजिक्स और केमिस्ट्री की क्लास आपकी चल रही है विष्णु, ठीक है, फिजिक्स केमिस्ट्री की क्लासेस भी आपकी चल रही है, सर आपकी क्लासेस करा रहे हैं, यहाँ तक क्लियर है। तो मैम इनका काम क्या हुआ, ये जो जालीदार नेटवर्क बना हुआ है ये केशिका बन गई, और केशिका को ही कहा जाता है सबसे छोटी यानी कि स्मॉलेस्ट ब्लड वेसल, सबसे छोटी रक्तवाहिका। अब मुझे बताओ अगर सबसे छोटी ये है तो सबसे बड़ी कौन सी होगी? सबसे छोटी वाहिका अगर ये है तो सबसे बड़ी कौन सी होगी? लार्जेस्ट ब्लड वेसल कौन सी कही जाती है? कमेंट सेक्शन में जल्दी से एक बार।
मैम ब्लड बाहर कैसे निकलता है? ब्लड बाहर कैसे निकलता है भाई? इन पूरी वेसल्स के द्वारा जाता है ना, और अगर गलती से कहीं कट लग गया तो फिर वो ब्लड आपके बॉडी से बाहर आना शुरू हो जाता है। अब आता है लार्जेस्ट की बात, तो बिल्कुल सही, लार्जेस्ट वाली आपकी ये धमनी जो है ये कही जाती है, इन्हीं को हम कहते हैं लार्जेस्ट ब्लड वेसल। ये सबसे बड़ी आपको साइज में दिखाई देती है, इन्हें लार्जेस्ट ब्लड वेसल कहा जाता है। वीन्स नहीं है, वीन्स नहीं है, लार्जेस्ट ये है और स्मॉलेस्ट आपकी है। अब अपवाद क्या होगा कि मैम देखो लगभग सारी की सारी ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट से बॉडी तक लेकर के जाती हैं, लेकिन एक छोटी सी ऐसी होती है जो कि उल्टा काम कर रही होती है, वो एक्सेप्शन के अंदर आती है, जिसको हम नाम देते हैं अपवाद। आर्टरीज वाले हेडिंग में लिखना एक्सेप्शन पल्मोनरी आर्टरी का। पल्मोनरी आर्टरी यानी कि फुसफुसीय धमनी, फुसफुसीय धमनी, ये फुसफुसीय धमनी और एक होती है आपकी गर्भनाल धमनी, अम्बिलिकल आर्टरी। इसका काम क्या होता है? They carry oxygenated blood from the lungs to the heart. ठीक है, ये हम बात करेंगे यहाँ पर किसके बारे में, को लिख लेना, अम्बिलिकल आर्टरी यानी कि गर्भनाल धमनी। बेटा देखो सिंपल चीजें तो सबको ही लिख लेते हैं, लेकिन एक्सेप्शन जो है यही सवाल आपके बन जाते हैं। एक्सेप्शन में क्या आएगा, वहां आती है एक फुसफुसीय धमनी और एक फुसफुसीय शिरा, जिनका काम क्या होता है, जो बिल्कुल अपोजिट काम करती है अपनी नॉर्मल धमनी और नॉर्मल शिराओं से। इसको समझने के लिए एक छोटा सा डायग्राम यहाँ पर हम समझेंगे कि आपके शरीर में जो ब्लड फ्लो हो रहा है ये कैसे काम करता है, ये ब्लड फ्लो किस प्रकार से आपका दिखाई देगा। चलो अभी लिख लेना आराम से, अभी लिख लेना, लेकिन पहले समझ लो। फिर हार्ट अटैक, हार्ट फेल, जब तक तुमने हार्ट ही नहीं पढ़ा, तुम्हें यही नहीं पता मैम हार्ट के अंदर चल क्या रहा है, तो अब मैं तुम्हें डायरेक्टली कैसे बताऊं कि बेटा हार्ट अटैक कैसे आता है। पहले समझ लीजिए, उसके बाद हार्ट का अटैक भी, हार्ट फेल भी, कार्डियक अरेस्ट भी, सारे रोगों को समझेंगे कि किस प्रकार से होगा। ब्रेकअप के टाइम धमनी कोई ना काटना नहीं, ये देखो ये ज्ञान देने वाले बहुत हैं, ज्ञान देने वाले बहुत है कि ब्रेकअप के टाइम पे क्या करना है। बेटा तुम्हारा जब रिजल्ट आएगा ना तब सोचो कि तब क्या हालत होगी। ये अभी जिस फोकस के साथ काम कर रहे हो उस फोकस को सुधार लो, ऐसा ना हो कि मैम समय निकल जाए और हम सबको यही ज्ञान देते रह जाएं कि कब क्या करना है और क्या नहीं, और हम खुद कुछ ना कर पाए, हमारा खुद का नंबर ना बैठ पाए और बाकियों को हम ज्ञान देते रह जाएं।
चलिए, ये आपका हार्ट है और इस हार्ट के चार चैम्बर मैंने बना दिए। मैंने कहा भाई चार कक्ष होते हैं मानव के हार्ट में, चार कमरे बना दिए। ऊपर वाले दो आलिंद कहे जाते हैं और नीचे वाले दो निलय कहे जाते हैं, इन्हें वेंट्रिकल के नाम से जानते हैं। ये दाएं दा, दायां भाग हो गया और ये आपका बायां भाग हो गया, कोई समस्या नहीं है। ऊपर की तरफ मैं फेफड़ों को रख देती हूँ और नीचे की तरफ बॉडी के पार्ट्स को, ठीक है। शरीर के सारे अंग आपके आ गए नीचे की तरफ। अब मैम ब्लड आएगा कहाँ से? आप सबने श्वसन तंत्र पढ़ा था, क्यों भाई पढ़ा था कि नहीं? श्वसन तंत्र में क्या हो रहा था, आपने सांस ली, सांस ली तो बाहर के वातावरण से जो ऑक्सीजन थी वो ऑक्सीजन आपके हार्ट तक, बेसिकली आपके लंग्स तक गई सबसे पहले, यानी कि हमारे एल्वियोलाई तक पहुंची, हमारे वायु कोशों तक पहुंची। हमने जो भी सांस ली, ऑक्सीजन कहाँ तक गई? फेफड़ों तक। अब एक बात बताओ, वो फेफड़ों से ऑक्सीजन कहाँ जाएगी? जल्दी से बताओ मुझे एक बार, वो फेफड़ों से ऑक्सीजन कहाँ जाएगी? कि मैम वो ना छोटी छोटी सी कुपिकाओं में आ गई थी फेफड़ों के अंदर, अब यहाँ से कहाँ पहुंचेगी? ब्लड में। और वही ब्लड इन लंग्स की कुपिकाओं से लेकर के कहाँ जाएगा? हमारे हार्ट तक आएगा कि नहीं आएगा? कि भैया तुम्हारा काम शुरू, मेरा काम खत्म, मैं ऑक्सीजन को लेके आ गया, अब तुम धड़कना शुरू करो और बॉडी के अंदर सप्लाई चालू कर दो कि शरीर के जिन जिन अंगों को जरूरत है जरा पहुंचाओ तो वहां तक ब्लड। ऐसा ही होता है कि नहीं होता? तो ये किडनी का रोल ना लाना, क्योंकि किडनी का काम होता है जितनी भी एक्स्ट्रा वेस्ट होगा उसको बाहर निकालना। तो किडनी का मैम इस पूरे सिस्टम में कोई काम नहीं है, किडनी सिर्फ यहाँ बैठी होगी, शरीर के बाकी अंगों में ऑक्सीजन ले रही होगी कि अच्छा अच्छा आ गए तुम, एक धमनी आएगी जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेकर के आ जाएगी। तो कुछ इस प्रकार से फेफड़ों से ब्लड कहाँ आया? आपके इस हिस्से में आया। इस हिस्से से यहाँ नीचे एक कपाट होता है, इस कपाट को खोल करके नीचे ब्लड गया और फिर यहाँ से बाहर निकल के आपका ब्लड बॉडी के पार्ट्स तक आ गया। क्लियर है कहानी? लंग से आया हार्ट के लेफ्ट ऑरिकल तक, आपके आलिंद तक, आलिंद से नीचे इस निलय में गया और निलय से फिर कहाँ आ गया? बॉडी के पार्ट्स तक आ गया। ठीक, अब यहाँ से मैडम फिर ब्लड जो है हमारा वो कहाँ जाएगा? इस हिस्से में जाएगा और यहाँ से फिर एक कपाट खुलेगा और खुल करके फिर नीचे से ऊपर की तरफ ब्लड जो है वो जाना शुरू कर देगा। तो कुछ ये सिस्टम होता है जहां आपका ब्लड का फ्लो होता है कि रक्त बह कहां से कहां तक रहा है। ये हो गया आपका दोहरा परिसंचरण यानी कि डबल सर्कुलेशन, यानी कि डबल सर्कुलेशन। बोलो कोई समस्या? जल्दी से बताओ एक बार। अब अगर मैम ब्लड आ कहां से रहा है? हमारे फेफड़ों से, तो ये ब्लड होता है ऑक्सीजन वाला। डेफिनेटली यहाँ पर ऑक्सीजन होगी, ऑक्सीजन को लेकर के तो हार्ट तक आ रहा है और हार्ट ने उसी प्योर ब्लड को, ऑक्सीजनेटेड यानी कि मैं कह सकती हूँ प्योर ब्लड है, इसी प्योर ब्लड को कहाँ पहुंचा दिया? शरीर के सभी हिस्सों तक पहुंचा दिया। तो मतलब यहाँ भी हमारी ऑक्सीजन वाला ब्लड जो है वो जा रहा होगा। ठीक है, हरियाणा से राम राम। फिजिक्स केमिस्ट्री सुबह दस बजे होती है आपकी।
चलिए शुभेंदु बिल्कुल, तो यहां तक मैम ये शरीर के भागों तक शुद्ध रक्त आ गया। अब बारी क्या है, यहाँ बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड भी बनती है। हमने पढ़ा था हमारे भोजन का ऑक्सीकरण होता है, जब ये ऑक्सीजन आएगी हमारे ग्लूकोज से मिलेगी और ग्लूकोज क्या बनाएगा, CO2 बनाएगा, पानी बनाएगा और एटीपी बना देगा। यही प्रोसेस पढ़े थे लास्ट में, जल्दी से बताओ एक बार। ये रिएक्शन हमने पिछली क्लास में पढ़ी थी। C six H twelve O six में अगर ऑक्सीजन मिलेगी, इसका ऑक्सीकरण होगा तो CO2 भी बनेगा, पानी भी बनेगा और एटीपी भी बनता है। अब ये CO2 जो बनी है शरीर के अंगों में, ये कहाँ जाएगी, ये बाहर जाएगी। ये बाहर निकली इधर से, इसको कहेंगे CO2 वाला इम्प्योर ब्लड, ठीक है। और यहीं से फिर जब ये इस हिस्से में पहुंची तो दोबारा से यही CO2 आपके फेफड़ों तक गई और फेफड़ों ने क्या किया, उसको सांस जब छोड़ी तो बाहर की तरफ भेज दिया। जल्दी से एक थम्स अप का साइन भेजो कि मैम हुआ कि नहीं हुआ, ये सिस्टम समझ में आया कि नहीं, जल्दी जल्दी से बताओ। यही सवाल जब तुम्हारे एग्जामिनर पूछेगा ना CGL के अंदर, CHSL के अंदर, अभी तुम्हारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिखाऊंगी इसी टॉपिक से। आज अगर तुमने ये अच्छे से समझ लिया तो तुम्हारे आधे सवाल circulatory system के तो वैसे ही खत्म हो जाने हैं, तुम आराम से इसको करके आ जाओगे। क्लियर हुआ कि मैम ब्लड यहाँ से हमने सांस ली, प्योर सांस ली, ऑक्सीजन थी, ऑक्सीजन आई फेफड़े इसमें लंग्स में, लंग्स से हार्ट में, हार्ट से कहाँ पहुंच गई, शरीर में। भैया लो तुम्हारी सप्लाई पूरी करा दी। ये पंप है तो पंप तो ऐसे ही काम करेगा। इसने दोबारा से बेकार जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड था उसको भेजा और भेज करके बाहर निकाल दिया कि लो भैया तुम्हारा भी काम खत्म हो गया। अब कौन लेकर आ रहा है, कौन छोड़ करके जा रहा है, ये कहानी समझने योग्य है। अगर हम बात करें आपके शरीर को सप्लाई देने वाली एक महाधमनी होती है जो सारे ऑर्गन्स तक पहुंचाती है, तो यहाँ आती है आपकी वही महाधमनी जिसे कहते हैं एरोटा, ठीक है, महाधमनी। और इस तरफ आती है आपकी महाशिरा, जिसका काम क्या होता है, जो कि आपकी वेना कावा के नाम से जानी जाती है और CO2 वाला ब्लड ले जा रही थी। याद करो मैंने बताया था आर्टरी का काम क्या है, HB, heart से बॉडी तक लेके जाना। बोलो कहा था कि नहीं? मैं सबकी बात सुन रही हूं, लेकिन तुम पहले मेरी बात सुन लो तो तुम्हें कोई डाउट नहीं बचेगा बेटा। ऐसा ही था, महाधमनी ने हृदय से शरीर के सभी अंगों तक HB pencil याद कराई थी, हार्ट से बॉडी तक पहुंचा दिया। उसका उल्टा काम बॉडी से हार्ट तक कौन कर रहा है मैम, ये कर रही है, ठीक है। अब इसी प्रकार से यहां जो लेकर के जाएगी, बस इतना याद रखना कि यहां पर ये CO2 वाला ब्लड ले जाने वाली कौन होती है, पल्मोनरी, क्योंकि हम किससे संबंध में बात कर रहे हैं, लंग्स के, तो पल्मोनरी जो आपकी आर्टरी होती है वो यहां पर काम करती है, पल्मोनरी धमनी काम करती है, फुसफुसीय धमनी। एक्चुअली में इस धमनी को क्या करना चाहिए था, शुद्ध रक्त ले जाना चाहिए था, बट नहीं, ये कैसा ले जा रही है, अशुद्ध रक्त लेकर के जा रही है। यही है अपवाद। और इसी प्रकार से यहां आती है आपकी पल्मोनरी वीन, जिसे कहते हैं फुसफुसीय शिरा, ये भी क्या है, एक अपवाद है, क्योंकि ये ऑक्सीजन युक्त ब्लड लेकर जा रही है, जबकि सभी शिराएं कैसा ब्लड ले जाती हैं, CO2 वाला ब्लड ले जाती हैं। सीधा सीधा सवाल आता है इन दोनों के एक्सेप्शंस के ऊपर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। ये भी अपवाद है और ये भी आपका अपवाद है, क्योंकि आप देख रहे हो ये अपने काम से हट के कुछ और काम कर रही हैं, इनको जैसा ले जाना चाहिए था ये वैसा नहीं लेकर के जा रही हैं। चलिए प्रियांशु, कोई दिक्कत नहीं, एक बार और डिस्कस कर लेते हैं। बोलो, बात समझ पा रहे हो कि नहीं? ठीक है, तो क्या होता है कि आपके हार्ट का काम है ब्लड को पंप करना। एक बार छोटा सा कॉन्सेप्ट और समझ लो फिर से। हार्ट का काम है ब्लड को पंप करना, लेकिन ये शुद्ध ब्लड को पंप करेगा जिसके अंदर आपकी ऑक्सीजन होगी, क्योंकि ऑक्सीजन की सप्लाई भी करवानी है। तो फेफड़ों से शुद्ध रक्त आया और इसी शुद्ध रक्त को इसने आपके पूरे शरीर तक पहुंचा दिया। यहाँ से जो अशुद्ध रक्त होगा उसको वापस से आपके हृदय तक लाया जाएगा और हृदय फिर उसे पंप करके आपके फेफड़ों के रास्ते आप जब सांस छोड़ते हैं तो उसको बाहर पहुंचा देता है। कुछ यही काम हमारा इस पूरे सिस्टम के अंदर देखने को मिलता है। क्या ये बात क्लियर है? इसी के कॉन्सेप्ट जो अभी हमने पढ़े कि आपकी ये जितनी भी धमनियां होती हैं ये कैसा ब्लड ले जाती हैं, देखो ऑक्सीजनेटेड यानी कि ऑक्सीजन वाला, लेकिन अपवाद क्या बन गया कि मैम ये आर्टरी तो है बट लेके कैसा जा रही है, CO2 वाला। यूजुअली हम जो पढ़ते हैं कि हार्ट से बॉडी तक जा रहा है, ये कॉन्सेप्ट तो फिट हो रहा है, लेकिन O2 की जगह क्या आ रहा है, CO2 वाला ब्लड आ रहा है। ठीक है, पीडीएफ rankers gurukul पे क्लास के तुरंत बाद मिल जाएगा। अब एक और छोटी सी चीज ट्रिक याद कर लेना कि हमने ये तो समझ लिया कि सभी धमनियां आर्टरी जहां आएगा ऑक्सीजन ले जाएगी, कहां से कहां तक, हार्ट से बॉडी तक ले जाएगी। इसका एक्सेप्शन क्या पढ़ लिया हमने, पल्मोनरी धमनी, फुसफुसीय धमनी, जो कैसा ले जा रही है, CO2 वाला ब्लड। इसी प्रकार से सारी की सारी वीन्स CO2 कहां से कहां तक, बॉडी से हार्ट तक। इसका एक्सेप्शन क्या हुआ, पल्मोनरी शिरा, पल्मोनरी वीन कैसा ले जा रही है, CO2 वाला ब्लड। एक और चीज याद रखना कि आपका ये पूरा का पूरा जो राइट भाग है, इधर देखो, ये पूरा जो राइट भाग आप देख रहे हो, यहाँ पर इधर भी CO2 है, इधर भी CO2, यानी कि मैं लिख सकती हूँ कि राइट या दाहिने भाग में CO2 वाला ब्लड जा रहा होगा और लेफ्ट या बाएं भाग में ऑक्सीजनेटेड ब्लड बह रहा है। ये ट्रिक और अपनी याद रखना कि दायां और बायां भाग कैसा ब्लड लेकर के जाता है। ठीक है, दायां और बायां भाग कैसा ब्लड लेके जाता है। सवाल बनता है ये कि आओ जरा लगाओ सर सवाल, अब तुम्हें समझ में आ गया है तो देखिए कितने क्वेश्चन लगा पाते हो आप लोग।
चलिए भाई लगाइए question. What brings back deoxygenated blood from different part of the body to the human heart? करिए आंसर। लंग्स, वीन्स, आर्टरीज हैं या फिर नर्व्स होंगी, या फिर नर्व्स होंगी। जल्दी जल्दी से चलो, समझने की बात है, सबको सब कुछ समझ में आता है, समझना चाहें तो हम आसानी से सब समझ सकते हैं। अब कह रहे हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ह्यूमन बॉडी से हार्ट तक ले जाने वाली धमनी है, शिरा है, क्या होगी? आप आंसर दे रहे हैं कि मैम यहाँ पर सी ऑप्शन आएगा। अब जो भी आर्टरी का ऑप्शन दे रहे हैं बेटा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड थोड़ी लेके जाती है, लेकिन फिर वही बात कि आपके बॉडी से हार्ट तक की बात कर रहे हैं, शरीर से हार्ट तक, तो शरीर से हार्ट तक कौन लेके जाता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को? वो हमारी शिराएं होती हैं, बी होता है। यहाँ होता ऑक्सीजनेटेड, ठीक है, यहाँ पूछता ऑक्सीजनेटेड ब्लड के बारे में, बोलो पूछता कि नहीं पूछता? क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट? अगला सवाल बताओ, आ, बताएं भाई। Which among the following carries impure blood to the human heart? Heart तक इम्प्योर ब्लड कौन लेकर के जाती है? जल्दी से लगा दो इस क्वेश्चन को। हृदय तक अशुद्ध रक्त को कौन पहुंचाता है? यही तो मसला है मैम, अगर हम चीजों को ध्यान से समझेंगे तो हमें कोई समस्या नहीं होगी। अच्छा, चीजें क्लियर हुई कि नहीं हुई? एक थम्स अप का साइन फटाफट से। और जिन्होंने सेशन को लाइक नहीं किया है, अगर समझ में आ रहा है कॉन्सेप्ट तो भाई ये काम तो आपका, ये फर्ज आपका बनता है, सेशन को लाइक कर देना और पहुंचा जरूर देना हर उस साथी तक जो तैयारी कर रहा है और जो चाहता है कि हमें यूट्यूब पर ही हर चीज़ यहाँ पर पूरी तरह से उपलब्ध हो जाए। ये यूं ही नहीं मेहनत आपके लिए की जा रही है, बहुत सोच समझ के और बहुत प्लानिंग के साथ बच्चों आपको इंपॉर्टेंट कंटेंट दिया जा रहा है ताकि आप अपने एग्जाम में, जो भी आपका नियरेस्ट एग्जाम है, आप उसके लिए अच्छे से अपनी तैयारी कर पाओ। और ये वादा आपका प्रॉपर रहेगा कि आप अगर रिवीजन करेंगे तो निश्चित तौर पे आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो करते रहिए यूं ही मेहनत। ऑप्शन डी और सी दोनों आ रहे हैं। अब देखो क्या कह रहा है तुमसे, इम्प्योर ब्लड है, इम्प्योर के नाम पे तुम्हें तुम, तुरंत क्या याद आया, वीन्स का नाम। फिर कह रहा है ब्लड को ह्यूमन के हार्ट तक पहुंचा रही है, हृदय तक इम्प्योर ब्लड कहां से पहुंच रहा था? हार्ट तक इम्प्योर ब्लड वो पहुंच रहा था वेना कावा के द्वारा। यही तो था मुख्य शिरा जिसका काम कुछ इस प्रकार से दिख रहा था। तो ये अपवाद तो मैडम काम ही नहीं करेंगे, अपवाद तो काम ही नहीं करेंगे। देखो क्या कह रहा है, हार्ट तक, हृदय तक, यही तो पहुंचा रही है वेना कावा, बॉडी से हार्ट तक इम्प्योर ब्लड को, बॉडी से हार्ट तक। समझे कॉन्सेप्ट? ये अगर तुम्हें याद हो गया तो आधे से ज्यादा कॉन्सेप्ट तुम्हारे यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। इसीलिए ब्लड साइकिल जो है फ्लो की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर हुई कहानी कि नहीं? फिर तुम कहते हो कि मैडम सवाल क्यों गलत होते हैं, तो ये आपकी महाशिरा है जो कि काम करेगी अशुद्ध रक्त को, यानी कि सी ओ टू को बॉडी टू हार्ट, ठीक है, यही तो कह रहा है बॉडी से हार्ट तक। अब बताओ इस पे कहाँ टफ लगा? लग रहा है कि किसी को मैम बहुत टफ है, नहीं हो पाएगा?
इसे कहते हैं मानव का हृदय। अब क्वेश्चन ये आता है कि how many chambers are present in heart. जल्दी से बताओ मुझे एक बार, हार्ट के अंदर कितने कक्ष उपस्थित होते हैं? ठीक है, कितने कक्ष मानव हृदय में पाए जाते हैं? हाँ भाई, कितने कक्ष होते हैं? चार आंसर आ रहे हैं। हाँ भाई, चार आंसर आ रहे हैं, ठीक है, आपका आंसर मान लिया चार है। वो चार कक्ष जो आपके उपस्थित हैं वो कौन कौन से थे? वो कुछ इस प्रकार से थे कि ऊपर दो आलिंद थे और नीचे दो निलय थे। ए वर्ड का मतलब होता है ऑरिकल, इसका मतलब है आलिंद, और वी का मतलब होता है वेंट्रिकल, मतलब निलय। ठीक है, ये चार क्या है? कक्ष हैं। लेकिन मैं अगर तुमसे ये पूछूं कि कितने वॉल्व पाए जाते हैं हार्ट में, तो क्या आंसर लगाओगे? हार्ट में कितने वॉल्व पाए जाते हैं? ये तो टू प्लस टू तुमने लगा दिया। अभी क्वेश्चन थोड़ा सा बदल देते हैं कि how many valve are present in heart. क्यों भाई, कितने कपाट मानव हृदय में पाए जाते हैं? कितने कपाट पाए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर दूसरे का आंसर आप क्या लगाएंगे? पहले का तो आपने कहा चार होगा, चार बिल्कुल सही है, लेकिन मैम दूसरे वाले का आंसर आ रहा है दो। क्या आ रहा है? दो आ रहा है। अब बेटा दो नहीं होते, देखो यहां भी याद रखना कि आपके इसका भी आंसर चार ही होगा। आप बोलोगे मैम चार कैसे होगा, है चार कहाँ से आएगा? दो नहीं होते, इसका भी आंसर चार आएगा। देखो किस प्रकार से, आपने जब हार्ट को समझा, हृदय को समझा, तो हृदय के अंदर एक कपाट यहाँ होता है, मतलब इन दोनों आलिंद और निलय के बीच में एक तो ये कपाट हो गए, मतलब नंबर एक और नंबर दो, दो गेट तो ये हो गए। बाकी के दो जो कपाट बनते हैं वो यहाँ बनते हैं जब आपका ब्लड यहाँ से निकलता है और यहाँ से बाहर निकलता है। यानी कि मैं अगर ये कहूँ कि ब्लड यहाँ से तुम्हारी बॉडी तक जा रहा था और फिर इस प्रकार से यहाँ से कहाँ पहुंच रहा था, आपके लंग्स तक। इन रास्तों में भी आपके दो और कपाट जो हैं वो पाए जाते हैं, एक ये है और एक ये है। इन दोनों को नाम देते हैं सेमी ल्यूनर वॉल्व। कुल मिला के चार होते हैं, ठीक है। इन दोनों को नाम दिया जाता है, इसको भी और इसको भी, सेमी ल्यूनर वॉल्व। ये वॉल्व है, ये कपाट है। होता क्या है ना कि अचानक से प्रेशर ना बढ़ जाए, अचानक से इस ब्लड का प्रेशर ना बढ़ जाए, तो इसे कंट्रोल करने के लिए हर जगह एक एक गेट टाइप का एक वॉल्व यहाँ पर लगा दिया जाता है, तो इसको कहते हैं कपाट। तो ये दो सेमी ल्यूनर वॉल्व होते हैं, एक इधर और एक इधर, ये दो संख्या में है, इधर और इधर दोनों है। इस वाले को नाम देते हैं हम बाइकस्पिड और मित्रल वॉल्व, ठीक है, इसको कहा जाता है द्विवलनी कपाट। और इस तरफ आता है आपका ट्राइकस्पिड, जिसे कहते हैं त्रिवलनी कपाट। अब पूछोगे क्वेश्चन कैसे आएगा भैया? क्वेश्चन आएगा कि ये त्रिवलनी कपाट किन किन हिस्सों के बीच में है। आप बताएंगे राइट ऑरिकल राइट वेंट्रिकल के बीच में। तो द्विवलनी कहाँ है? लेफ्ट और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में। इसको और किस नाम से जाना जाता है? तो द्विवलनी को ही हम मित्रल वॉल्व के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। दो मित्र थे, इस नाम से याद रखना, मित्रल कपाट के नाम से भी इसको जाना जाता था। ट्रिक यही है, मित्र दो थे, दो मतलब बाई बाई से दो मित्र याद रहेंगे, ट्राई वाला अकेला था और बाकी के दोनों क्या है, सेमी ल्यूनर वॉल्व हैं। तो कुल मिलाकर चार कपाट हो गए, चार वॉल्व हो गए। नंबर पहला, ये आपका संख्या डाल लेना दूसरी, ये हो गई तीसरी और ये हो गई चौथी। कोई डाउट किसी के मन में? हाँ जी, हम ओवरऑल संख्या की बात करेंगे ना, तब हम इसको देखते हैं कि कुल मिलाकर के कितने हैं। तो एक, दो, तीन और चार। ये आपके एंट्री और एग्जिट को रेगुलेट करते हैं कि अच्छा ब्लड जा रहा है बाहर, चलो जरा गेट बंद कर दूं कि बाकी का ना बह जाए, जैसे ही यहाँ से निकला बाकी का ना बह जाए। देखो कुछ इस प्रकार से ये तुम्हें दिखाई देते हैं। ये कपाट आपके कहाँ चले गए, चलो यह है जो आपका हृदय है, एक बंद मुट्ठी के आकार का, आप इसको देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार से ये उपस्थित होता है, छोटा सा ऑर्गन, और ये इसके एक, दो, तीन, चार, इस प्रकार से चार वॉल्व यहाँ पर पाए जाते हैं। चलो जल्दी से बताओ, कोई डाउट किसी के मन में? यहां तक सब कुछ क्लियर हुआ? तो ये चार जो ओपनिंग आप देख रहे हो कि खुलेगा तब ब्लड अंदर आएगा, एक तरफ आपका शुद्ध है, एक तरफ अशुद्ध है, इसलिए उस हिस्से को हम लाल देख रहे हैं और इस हिस्से को नीला और हरा यहाँ पर देख रहे हैं। तो कुछ इस प्रकार से ये आपका हृदय जो है इसके अंदर चार वॉल्व पाए जाते हैं। ये आपका एक्चुअल हार्ट है जो अगर ब्लड को बाहर निकाल दिया जाए तो भैया कुछ इस प्रकार से धड़कता हुआ दिखाई देता है। ये अंदर की तरफ आपके कपाट और आपके मुख्य महाशिरा और धमनी की उपस्थिति ये आपको दिखाई दे रही है। एक तरफ महाशिरा है और दूसरी महाधमनी दिख रही है। ठीक है, कोई डाउट किसी के मन में? बोलो बोलो जल्दी से भाई।
तो अब बताओ दिल का मामला समझ में आया कि नहीं आया? मतलब ये जो ह्यूमन हार्ट है इसका ब्लड फ्लो आप लोगों को क्लियर हुआ या नहीं हुआ कि ब्लड बह कैसे रहा है? तो ऐसी ही चीज़ों को इन डेप्थ समझना है। अब इसके बहुत सारे डिसऑर्डर्स हैं कि आखिर बीपी क्यों बढ़ता है, ईसीजी का टेस्ट क्या होता है, हार्ट अटैक, हार्ट फेल किस प्रकार से देखा जाता है, आप कैसे अपनी धड़कन को मापते हो और कहाँ से ये धड़कन बनती है आपके शरीर के अंदर, ये सारे डाउट्स, ये सारे टॉपिक्स भी हम कवर करेंगे आपके कल के लेक्चर के अंदर, जहां हम इन सभी टॉपिक्स के ऊपर गहरे मुद्दे पे बात करने वाले हैं। लेकिन अब आज आपने क्या करना है, ये जो पूरा ब्लड साइकिल का फ्लो है इसको अच्छे से रिवाइज कर लेना है ताकि यहाँ कोई भी डाउट आपके मन में ना रहे। और जिन भी स्टूडेंट्स को पीडीएफ की समस्या है भाई, rankers gurukul टेलीग्राम चैनल पर आप लोग अपनी पीडीएफ अभी ले सकते हैं, आप लोगों को प्रोवाइड कर दी जाएगी क्लास के बाद में। ठीक है, ये आपका टेलीग्राम है, यहाँ से आप कनेक्ट करके अपनी पीडीएफ को ले सकते हैं। हार्ट अटैक का रीजन, हाँ अभी इसको समझेंगे और इसके बाद कल वाले लेक्चर में सारे के सारे हृदय के डिसऑर्डर्स को कवर करेंगे, सेम टाइम सेम जगह। तब तक के लिए आशा करूंगी यहाँ तक की सभी चीज़ें क्लियर हुई हों और क्लास कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना, क्योंकि आखिर ये दिल के मामले में मैम बहक बहुत जल्दी जाते हैं कि आखिर सिस्टम चल क्या रहा है। ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे, रिविजन करते हुए चलेंगे। मिलेंगे आप लोगों से अगले सेशन में। रिएक्ट टू एवरीथिंग जल्द ही आपको मिल जाएगी, अभी तो नहीं है लेकिन जल्द ही आपको मिल जाएगी। ठीक है, और कल कुछ क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने वाले हैं। सेशन को पहुंचा देना जो भी भाई बंधु तैयारी कर रहे हैं। अच्छा लगा हो तो बताइएगा किस प्रकार से आपके कमेंट्स यहाँ पर रहते हैं। Till then have a very good day, thank you so much.